आप इंजिन की नॉइस सुन रहे होंगे यह नॉइस है आई ट्वेंटी की सी एन जी के साथ आप सब कस ओगेते हैं आटोमेशन इंडिया में और आज की जो वीडियो ने वाली है वो हने वाली है दो कार का कंपेरिजन दोनों ही कार अपने सेग्मेंट में बेस्ट सेलिंग का लिए का वाट जीट चुकी है जो हमारी पहली कर रहें नेकसा की तरफ से बलीनों हलागी मारूती की हाध मारूती का इस पर टैग है और दूसरी का रहे हमारी हुंडे की ऐ-20 कंपेरिजन में थोड़ा सा ट्वीस्ट है ट्यूस्ट यह है कि इस बार जो कंपेरिजन ने वाल नहीं रहे वीडियो को देखें और अगर अभी साकता है नूट करूंख दो सब्सक्राइब कर दो ऺिए सब्सक्राइब करते हो था हम्हें यक मोटिवेशन मिलता है है कि मृडियो लाते रहें आपके लिए अच्छे और लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करके अगर आपको कोई भी डाउट रह जाता है तो आपको कमेंट करके पूज़ो तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं यार दोनों ही गाड़ियों में aftermarket CNG लगी भी है एक तरफ जहां बलीनों में CNG कमपनी ने लगा के दिया है DD Motors की तरफ से, कहरे नेक्षा की गाड़िया लेकिन CNG इसमें DD Motors ने लगा ही, वहीं I20 में जो CNG लगी है वो लवेटो कंपनी की लगी वी है और COPD2 इसमें लगी वी है दोनों ही गाड़ियों में आफ्टर मार्केट CNG लगी वी है तो दोनों के जो CNG पुलिंग का जो ऐप्शन है वो आपको आगे की तरफ देखने को मिलेगा बलिनों में आपको यहां मिलेगा CNG की फिल फिल्पेटी Εप आपको यहां पर देखने को मिलेगा आपका फिलिंग का ऑप्शन वो डिपेंड करता है कि आप कहां से लगवार है उन्होंने फिटिंग कहां करी है बात करें अगर कि दोनों में पिकप किसका है तो हम वीडियो के लास में जरूर बताएंगे कि कौन सी गाड़ी आपको जाद अगर मेरा आप ओपीनिन पूछें तो आई टूंटी के जो और वेविल से बहुत ही क्लास ही लगते हैं एक दम मतलब शांदार लुक आ रहा है वहीं बलीनों के जो है वो नॉर्मल लुक आपको देखने को मिलेंगे चलते हैं पहले हम देखते हैं आई टूंटी का बूट स स्पेस की बात करें तो से एंजी का सिलेंडर 12 इसमें लगा हुआ है और टायर की फिटिंग इसमें आपको स्लेंडर के पीछे देखने को मिलेगी और स्पेस आप देख सकते हैं एक बॉक्स आपका यहाँ पे रखा हुआ है सेम बॉक्स आपका यहां पर भी आ सकता है वहीं इसकी जो सीट वह फोल्डेबल होती है फोल्ड जाती जाती है सीट उसमें कोई दिक्कत ने तो आप अपना स्पेस में रख सकते हैं सिलेंडर लगने के बाद अगर ग्राउंड क्लिरिंस की बात करें क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि स्लेंडर लगने के बाद गाड़ी दब तो गाड़ी इतनी नहींड़ते हैं मतलब लोग सोसते होंगे कि सिलेंडर लगने के बाद भी गाड़ी दुष्टाती है यह है बलीनों का इंटीर और यहां पर आपको दिख रहा होगा आपका सी एंजी का जो मतलब जैसे आप आफ्टर मार्केट लगवाते तो यहां पर एक छोटा सा यह बॉक्सा लगता है जिसमें आपको पॉइंट दिखते हैं कि आपकी कितनी से इंजी बची विया सेम आपको जो बल इंजीन वे डिखने को मिलगा भी चलते हैं आइटउंटी के अंदर और दिखाते हैं कि आइटउंटी में कैसा लाकित अगर तो यह पर भी आपको सेम आपका सी इंजी मेटर देखने को पॉइंटेड वाला जिसमें आपको पता लगता तरह कि chi in बची है आप इंजिन की नॉइस सुन रहे होंगे ये नॉइस है आई 20 की CNG के साथ बलीनों के engine की बात करें तो बलीनों में CNG लगने के बाद जो engine की नॉइस आपको देखने को मिलिए हुँ इस तरहिके के हाला कि अगर noise की बात करो तो आपको i20 में noise बहुत ज़्यादा ही क्योंकि i20 का pick-up भी बलीनों से ज़्यादा है और i20 की range भी बलीनों से ज़्यादा है पैसो के मामले में कि बात करते हैं कि cng में दोनों के pick-up की तो pick-up की बात करें तो आपको guaranteed pick-up i20 में देखने को ज़्यादा मिलेगा बलीनों के मुकाबले लेकिन जहां average की बात आती है तो मारुति का slogan कहलो है मारुति की tagline कहलो कि वह अपनी गाडिया बेशती ही average के उपर है तो बलीनों का average आपको petrol में भी देखने को ज़्यादा मिलेगा और cng पे देखने को मिलेगा average की बात करें तो तो पेट्रोल में अगर i20 की बात करें तो 13-14 का average मिल जाता आइट्रोल पे वहीं बलीनों की बात करें तो अठारा 20 तक का average आपको मिल जाता है पेट्रोल पे cng की बात करें तो cng में जो i20 इस कार में लगी भी है वह लेवेटों की लगी है जिसमें एक एडवांसर लगाया हुआ है जिस एडवांसर की मुदद से आपको जो पिक अप है वह बहुत अच्छा हो जाता है और दूसरी बात आपको को एक्शा मिलता है करें तो high-way पर आपको दे देज़ीवेज से नoga के बातका इन डोड़ियो को इन दोनों drive कना है तो देखें बिल्ट क्वालिटी में की वह PAUL बढ़न को बहुत बढ़िया है बहुत Fly को निरास कर सकती है लेकिन बात करें अगर प्राइस नेंज की तो आपको आई 20 थोड़ी सी महंगी पड़ेगी बलीनों के मुकाबले लेकिन इतना डिफरेंस नहीं आता है अगर आप बिल्ड कॉलिटी देखें और कमफर्ट लेवल देखें तो कमफर्ट लेवल बिल्ड क्व कर सकते हैं लेकिन बलीनों में एक बहुत बड़ा जो इसका एडवांटेजर वह इसका स्पेस गाड़ी का स्पेस आफ्टर सी एंजी भी बहुत अच्छा है वहीं आई 20 में आपको थोड़ा बहुत स्पेस का कम लग सकता है लेकिन कमफर्ट लेवल आई 20 का बहुत जादा अच्छा और अगर दोनों की हैंट लिगा अच्छा है और अगर हैंट के बात करें तो हैं जो बेब्रेगिंग शिस्टम अब अच्छा लगता है क्योंकि इसमें जो ब्रेकिंग सिस्टम दिए गये वह तोड़े आटवांस टेक्नोलजी पर बेस्ट करें आई 20 में जो टेक करवाने के बाद सीधी सी बाद तो दोनों ही गाड़ियां लगबाग 320 रुपे में फूल हो जाती है वो डिपैंड करता है कि आपको प्रेसर मिल रहा है तो 300 320 तो लगा लेते हैं कि इतने रुपए में फुल हो जाती है दोनों गाडियां और दोनों ही गाडियां अगर बलीनों की बात करें तो बलीनों आपकी चली जाती है 250-280 और वहीं I-20 आपकी चली जाती है 220-240 और यह हाईवे का है अगर आप सिटी मे तो city में आप लगा लिजे 40 कम लगा लिजे लगवए इतना ही जाती है तो cng में अगर आपको कोई गाड़ी ले नहीं है अगर आपका बजट ठीक ठाक है आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप जाए i20 की तरफ और अगर आपको लगता है कि आपको value for money चीए थोड़ा कम आपका करें तो यह वाली लाइन आपको दिख रही है यह है i20 की और यह है बलीनों की और दोनों ही गाड़ी cng के साथ हुई है और जो हमारे ड्राइवर थोड़ा सा पागल हो गया देखके कि उसकी बलीनों हार गई है यहां पर बट हार गई बाई sorry अगर आपको हमारी यह वीडि सब्सक्राइशन 24 44 के नाम से हम आपसे जल्दी मिलेंगे नेक्स वीडियो में